हेलो स्टूडेंट्स, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे examples of refraction in our daily life. Last video में मैंने आपको कुछ एग्जांपल्स दिए थे, तो देखिए मैंने यहाँ पर फर्स्ट एग्जांपल क्या लिखा हुआ है, अ स्टिक और pencil appears bent और short when immersed obliquely in water. अगर हम किसी पेंसिल या स्टिक को आ, मतलब किसी कंटेनर में जिसमें वाटर भरा हो अगर उसमें डुबा देते हैं आधा, तो वो हमें अपनी जगह से थोड़ा बेंट दिखाई पड़ता है और थोड़ा शॉर्ट दिखाई पड़ता है, मतलब छोटा दिखाई पड़ता है। तो ऐसा क्यों होता है? हम वैसे तो हम जानते हैं Refraction की वजह से होता है, बट इसको हम डायग्राम के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं कि ये कैसे होता है। देखिए मान लीजिए हमने कोई कंटेनर लिया जिसमें हमने वाटर भरा हुआ है, ठीक है, ये हमारा कंटेनर जिसमें हमने वाटर भरा हुआ है, ये देखिए वाटर है ये। अब हम यहाँ पर कोई एक एग्जांपल ले लेते हैं, या तो स्टिक ले लेते हैं या पेंसिल, कोई भी ले लेते हैं। मान लीजिए मैंने स्टिक लिया, ठीक है, ये स्टिक है, ये स्टिक ऐसे, ये पूरी डूबी हुई है ऐसे, ठीक है, ये स्टिक है, ठीक है, आप इसको चाहो तो लिख सकते हो, ये ए है और ये इंटरफेस है, इंटरफेस में मैंने बी लिख दिया और ये सी है, ठीक है, ये ए बी सी क्या है, एक स्टिक है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे कोई भी चीज़ दिखाई कैसे पड़ती है या आपको कोई भी चीज़ दिखाई कैसे पड़ती है, तो जब लाइट किसी सोर्स से आती है और उस ऑब्जेक्ट से टकरा के वापस आपकी आईज पे जाती, जो, जो तभी वो चीज़ हमें दिखाई पड़ती है। तो अगर यहाँ पर कोई ऑब्जर्वर है जो इसे देख रहा है, ठीक है, मान लीजिए कोई ऑब्जर्वर है जो इस फिनोमेना को होते हुए देख रहा है, ठीक है, तो यहाँ से अब देखिए अगर ये पेंसिल को देख रहा है वाटर के अंदर से, तो मतलब इस पेंसिल से रेज निकल रही होंगी, इसकी आंखों के पास जा रही होंगी, तभी इसकी इमेज बन रही होगी। तो अगर वाटर से एयर में, अब ये तो एयर है पूरा ना, ये बाहर तो एयर है, ये तो एयर है पूरा, और यहाँ पे क्या है, ये वाटर, तो इसका मतलब है जब यहाँ से रे निकलेगी तो वाटर से एयर में जाएगी, ठीक है, तो Refraction का फिनोमेना होगा। तो देखिए अब वाटर कैसा होता है, वाटर तो डेंस होता है, और यहाँ पे एयर कैसा है, ये रेयर मीडियम होता है, ठीक है, ये बात आप जानते हैं। तो यहाँ पर हम कोई दो रे लेंगे डायग्राम को ड्रॉ करने के लिए, वैसे तो बहुत सारे रेज निकलेंगे, लेकिन फिर भी हम कोई दो रे लेंगे जिससे हम डायग्राम को समझ पाए। तो देखिए मान लीजिए मैंने एक रे ये लिया हुआ है, मान लीजिए ये एक ये रे है, ठीक है। अब देखिए इसको समझने के लिए हम यहाँ पे एक नॉर्मल मान लेते हैं, ठीक है, इमेजिनरी लाइन होती है नॉर्मल, इंटरफेस पे नॉर्मल मान लिया। तो जब ये रे ऐसे जाएगी तो अब ये डेंस मीडियम से रेयर मीडियम में जाएगी, तो जब डेंस मीडियम से रेयर मीडियम में जाती है तो लाइट अपने पाथ से डेविएट करती है, मतलब नॉर्मल से बहुत दूर भाग जाती है, ठीक है। तो जानी चाहिए थी इस लाइट को ऐसे, लेकिन ऐसे ना जाके नॉर्मल से दूर भाग जाएगी, ठीक है, तो ऐसे जाएगी ये, ठीक है, समझ में आई बात, हम्म, ठीक है, इस लाइन को हटा लेते हैं, इसका कोई काम नहीं। अब देखिए एक और रे ले लेते हैं, मान लीजिए एक रे हमने और लिया, ये देखिए एक रे हमने ये लिया, तो ये भी सेम यहाँ पे मान लीजिए नॉर्मल है, जानी चाहिए थी ऐसे, लेकिन ऐसे ना जाके थोड़ी सी क्या हो जाएगी, अपने पाथ से डेविएट हो जाएगी, ये नॉर्मल से दूर चली जाएगी, ठीक है, तो ऐसे।
ठीक है। अब इसकी इमेज की हम बात करते हैं। देखिए लाइट का पाथ हमेशा हमें स्ट्रेट ही दिखाई पड़ता है। जैसे मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए अगर लाइट, मान लीजिए जैसे यहाँ पे कोई ऑब्जर्वर है, यहाँ पे कोई ऑब्जर्वर है, ये कोई ऑब्जर्वर है जो किसी लाइट को देख रहा है, ठीक है। तो अगर लाइट ऐसे आ रही है किसी वजह से, ठीक है, कोई भी वजह हो सकती है, मान लीजिए अगर लाइट ऐसे आ रही है तो इसको ये लाइट ऐसे कभी नहीं दिखाई पड़ेगी, इसको ये लाइट हमेशा यहाँ से आती हुई दिखाई पड़ेगी, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे देखिए लाइट तो एक्चुअली में ऐसे जाके ऐसे हो रही है, लेकिन ऑब्जर्वर को कभी भी लाइट का पाथ ऐसे दिखाई नहीं पड़ेगा, उसको तो स्ट्रेट ही दिखाई पड़ेगा। तो इसको हम थोड़ा सा ड्रॉ कर लेते हैं आगे तक, जहाँ ये इमेज कट करेगी वहीं पे इमेज फॉर्मेशन हो जाएगा, जहाँ पे ये रे कट करेगी, ठीक है। ये देखिए मान लीजिए यहाँ पे कट कर रही है, यहाँ पे, तो जो इमेज बनेगा इस स्टिक का वो यहीं पर बन जाएगा ऐसे, ये समझ गए आप बात। तो जैसे मान लीजिए ए बी सी एक्चुअल ये, अ, स्टिक रखी हुई है, ये डी पॉइंट है, तो एक्चुअल में तो ए बी सी स्टिक है, लेकिन जो ऑब्जर्वर होगा उसको क्या दिखाई पड़ेगा, ए बी डी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये शॉर्ट भी दिखाई पड़ रही है, मतलब उठी हुई दिखाई पड़ रही है, और थोड़ी सी बेंट भी दिखाई पड़ रही है, ठीक है। तो this is only the reason. हम देखते हैं एक और ऐसा सिमिलर एग्जाम्पल, यहाँ पर भी बोला गया है if you drop a coin in the beaker filled with water appears raised, ठीक है। तो यहाँ पे वही बात हो गई, ठीक है। तो इसको हम जरा दो केसेस में डिस्कस कर लेते हैं, मतलब कैसे आप ऑब्जर्व कर रहे हो इस पर भी डिपेंड करेगा। तो देखिए मान लीजिए हमने ये कोई बीकर लिया हुआ है, ठीक है, जिसमें वाटर हमने फिल किया हुआ है, इसमें वाटर फिल है, ठीक है। यहाँ पे हमने मान लिया यहाँ पर कोई कॉइन रखा हुआ है ऐसे, ठीक है, और यहाँ से आप ऑब्जर्व कर रहे हो, यहाँ से कोई ऑब्जर्वर है जो इसे ऑब्जर्व कर रहा है। तो यहाँ पे भी हम कोई दो रे ले लेते हैं जैसे पहले लिया था। मान लीजिए हमने एक रे यहाँ से लिया ऐसे, ठीक है, यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ कर लिया। अब आप खुद बताइए कि ये डेंस है, ये रेयर है, तो अगर डेंस से रे एयर में जाएगी या रेयर मीडियम में जाएगी तो क्या होगा, ये जानी चाहिए थी ऐसे, लेकिन ऐसे ना जाके थोड़ी सी बेंड हो जाएगी, ऐसे हो जाएगी, ठीक है। तो इसको एक हमने ड्रॉ कर लिया, एक रे हम और ले लेते हैं, मान लीजिए एक रे हमने यहाँ बगल में ले लिया ऐसे, तो यहाँ पे भी नॉर्मल ड्रॉ कर लिया, जानी चाहिए थी ऐसे, लेकिन कैसे जाएगी, थोड़ी सी ऐसे जाएगी, ठीक है, यहाँ पर जाएगी, ठीक है। इसकी ये इन लाइन को हटा लेते हैं। अब चाहे तो ये नॉर्मल भी ड्रॉ ना करें, समझ में तो आ ही रहा है, ठीक है। तो इनको अब हम पीछे ट्रेस करते हैं, ये अगर आप इनको पीछे ट्रेस करोगे तो आपको कहीं यहाँ पर मिलेगी ये लाइन, ठीक है, और यहीं पे क्या बन जाएगा, इसका इमेज बन जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर इसी वजह से जो आपका कॉइन होगा वो रेज दिखाई पड़ेगा। अब अगर हम यहाँ पर मान लीजिए एकदम वर्टिकली ऑब्जर्व करें, जैसे मान लीजिए हम इस कॉइन को वर्टिकली ऑब्जर्व करें, तो क्या होगा, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ऑब्जर्वर है कोई, जैसे हमने कहा कि ये कोई ऑब्जर्वर है, ठीक है, ये कोई ऑब्जर्वर है जो इसे देख रहा है, ठीक है। तो अब देखिए क्या होगा, ये मान लीजिए कॉइन है, ये कॉइन है, तो अब हम यहाँ फिर से दो रे ले लेते हैं, एक रे हमने ऐसे ले ली और एक रे हमने ऐसे ले ली, ऐसे ले ली, ठीक है। तो देखिए ये एक रे ऐसे गई, एक रे ऐसे गई, तो बनाने का तरीके होते हैं सर। अब यहाँ पे हमने नॉर्मल ड्रॉ कर लिया, यहाँ पे भी नॉर्मल ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब देखिए ये नॉर्मल है, तो अगर ये रे बाहर जाएगी, बाहर निकलेगी तो ये नॉर्मल से दूर भाग जाएगी, ठीक है। तो जानी चाहिए थी इस रे को ऐसे, लेकिन जाएगी कैसे, थोड़ी सी ऐसे, ठीक है। यहाँ पे वही चीज़ होगी, अगर आप इसको देखो तो ये जानी चाहिए थी ऐसे, लेकिन जाएगी कैसे, थोड़ी सी ऐसे, ऐसे सारी रेज निकल रही होंगी, ठीक है। तो एक्चुअली में इसको थोड़ा सा अच्छे से बना लेते हैं, ये देखिए ऐसे, ये ऐसे जाएगी, ठीक है, यहाँ पर ऐसे। तो अगर आप इसे ऑब्जर्व करो, देखो तो इसका डायग्राम मतलब जिसका आपको रे मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा कहीं, यहाँ पर, तो जो इसका इमेज बनेगा वो यहीं पे बन जाएगा, ठीक है। समझ गए आप बात। तो अगर यहाँ पर एक चीज़ और मैं बता दूं आपको, यहाँ पर एक चीज़ और है, एक चीज़ और समझने के लिए है। यहाँ पर देखिए ये जो हाइट होती है, जैसे अगर हम इसकी बात करें, इसकी बात करें, ये जिस वाटर लेवल से, ये वाटर लेवल है पूरा, ठीक है, तो ये तो इसकी रियल हाइट है, एच क्या है इसकी रियल हाइट। और अगर हम इस हाइट की बात करें जहां पर ये हमें दिख रहा है, इसे हम एपरेंट हाइट बोल सकते हैं, ठीक है। ये, ये एच डैश मान लेते हैं इसको, एच डैश, ये इसकी एपरेंट हाइट है। तो यहाँ पे एक रिलेशन होता है, एक नया टर्म आने वाला है, ठीक है, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस भी करेंगे। तो ये एक रिलेशन होता है, वो होता है real depth, real depth divide by apparent, apparent depth, ये होता है एब्सोल्यूट Refractive Index के, एब्सोल्यूट Refractive Index of medium, ठीक है। अब जिस भी मीडियम में बात करो, जैसे मैंने यहाँ पे मीडियम क्या लिया हुआ है, वाटर लिया हुआ है, ये मीडियम चेंज भी हो सकता है, आप चाहे तो कोई भी ट्रांसपेरेंट मीडियम ले सकते हैं। वाटर बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, इसलिए हम वाटर की बात करते हैं। तो इस फॉर्मूले से आप इसके रियल डेप्थ और, अ, एपरेंट डेप्थ इसमें रिलेशन निकाल सकते हो। अगर आपको Refractive Index पता है तो आप इसके रियल डेप्थ या एपरेंट डेप्थ कुछ भी कैलकुलेट कर सकते हो। एक और एग्जांपल देखते हैं। देखिए थर्ड में क्या लिखा है, when a thick glass slab, मतलब एक थिक ग्लास स्लैब को अगर हम रेक्टेंगुलर शेप का होगा, is placed over some printed matter, मतलब अगर कहीं प्रिंटेड मैटर है, कोई न्यूज़पेपर है या बुक है उसमें प्रिंटेड है कुछ, अगर आप उसके ऊपर रख दोगे, सो द लेटर अपीयर्स, तो वो जो लेटर है वो क्या दिखाई पड़ेंगे, अपीयर्स रेज्ड, ठीक है, और बड़े दिखाई पड़ेंगे when viewed through the glass slab. देखिए मैंने एग्जांपल आपको दे रखा है, जैसे यहाँ पर ए बी सी डी लिखा हुआ है तो ये एक नॉर्मल लिखा हुआ है, लेकिन जैसे ही अगर इसके ऊपर हमने ग्लास स्लैब रख दिया तो ये जो लेटर है ये बड़े दिखाई पड़ेंगे और ऊपर उठे हुए दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। आप ऐसे डायग्राम में भी देख सकते हो। तो इस तरीके से हम यहाँ पे सारे एग्जाम्पल समझ सकते हैं। अब हम देखते हैं इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन। तो क्वेश्चन में क्या बोला गया है, a glass slab of thickness six centimetre, मतलब जिसकी थिकनेस, ठीक है, ये जो मोटाई होती है थिकनेस सिक्स सेंटीमीटर है, is placed over an ink mark on a paper, how by how much the ink mark appears to be raised, ठीक है। तो यहाँ पर एक बात देखिए, यहाँ पर जो हाइट है, मतलब जो अगर आप सॉल्यूशन की बात करें तो यहाँ पर जो हाइट है एच, वो क्या है, वो सिक्स सेंटीमीटर है। मतलब अगर आप पेपर के ऊपर इंक रखा हुआ है या इंक मार्क रखा हुआ है, उसके ऊपर अगर आपने रखा हुआ है सिक्स सेंटीमीटर थिकनेस का ग्लास स्लैब, तो डिस्टेंस तो वही हो जाएगी ना, actual distance six centimetre. H dash हमें नहीं पता कि वो कितना ऊपर दिखाई पड़ेगा इंक मार्क, ये नहीं पता है, ये क्वेश्चन मार्क है। एक चीज दे रखी है Refractive Index. अभी Refractive Index से आप कंफ्यूज मत होना, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में ऑलरेडी समझने वाले हैं क्या होता है Refractive Index. और यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा है तो इसका मतलब ये कैसा है, ये एब्सोल्यूट Refractive Index है, ठीक है, विथ रिस्पेक्ट टू एयर ऐसे लिखा होता है, या तो एब्सोल्यूट Refractive Index लिखेगा या बोलेगा Refractive Index ऑफ जो भी मटेरियल आपका ग्लास है तो glass with respect to air, तो बात वही है, ठीक है। So absolute refractive index of glass कितना है, 1.5 दे रखा है, ये ऑलवेज कांस्टेंट होता है। तो देखिए यहाँ पर एन हमें दे रखा है, कितना दे रखा है, 1.5। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ए एन जी, ठीक है, तरीका होता है लिखने का, समझेंगे इसको नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे से। देखिए तो यहाँ पर हम फॉर्मूला लगाते हैं अपना, एच मतलब क्या था, एक्चुअल हाइट अपॉन जो भी actual length upon apparent length, या हाइट जो भी बोल दो आप, या डेप्थ बोल दो, H dash equal to A N G, ठीक है, ये एन लिख लो यहाँ पे ए और ये जी, ठीक है, मतलब ग्लास का refractive index with respect to air, या इसको simple refractive index of absolute refractive index of glass भी बोल सकते हैं। तो एच तो दे रखा है सिक्स, हमें एच डैश निकालना है। यहाँ पे देखिए ये वैल्यू पता है वन पॉइंट फाइव, तो यहाँ से अगर हम एच डैश निकालेंगे तो एच डैश कितना हो जाएगा, सिक्स मल्टीप्लाई बाय, नहीं नहीं सिक्स इन डिवाइड बाय हो जाएगा ना, सिक्स डिवाइड बाय वन पॉइंट फाइव, तो कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम एच डैश निकालें कितना आ जाएगा, फोर सेंटीमीटर, ये आपका एच डैश होगा। लेकिन हमसे पूछा गया है कितना ऊपर दिखाई पड़ेगा, तो देखिए यहाँ बता रहा हूँ, ठीक है, मतलब कितना ऊपर दिखाई पड़ेगा ना, तो मतलब कितना ऊपर आ गया, तो यहाँ पे लिख लेते हैं इंक मार्क, ऐसे लिख लेते हैं, ink mark appear Appears to be raised, appears to be raised मतलब कितना ऊपर आ गया। तो देखिए कितना आ गया, पहले वो सिक्स था मतलब h माइनस एच डैश, पहले वो सिक्स था, ऊपर कितना आ गया, ठीक है, एक्चुअल में कितना आ गया, सॉरी अपरेंटली कितना आ गया, फोर आ गया, तो इक्वल टू कितना आ गया, टू सेंटीमीटर। मतलब कि टू सेंटीमीटर वो अपनी पोजीशन से क्या हो गया, रेज हो चुका है। ये आपका आंसर है, ठीक है। तो ऐसे कोई क्वेश्चन आता है और आपको Refractive Index की वैल्यू दे रखी होती है तो आप ऐसे आंसर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे laws of refraction, Snell's law and refractive index.